तो अगर आप यूके में मूव होना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगी कि यूके का कॉस्ट ऑफ लिविंग कितना है। तो अगर आप सिंगल आ रहे हो या फिर कपल में आ रहे हो या अपने बच्चे के साथ आ रहे हो तो आपको एक बेसिक आइडिया मिलेगा कि यहाँ पे मंथली आपके कितने खर्चे होने वाले हैं। क्योंकि मैं आपको बताऊँगी कि मेरा कितना खर्चा होता है, तो इससे आपको एक आइडिया मिलेगा कि आपके monthly expenses कितने जाने वाले हैं। हे एवरीवन, मेरा नाम है मौसमी, मैं यूके में रहती हूँ और मैं यूके के जॉब, ट्रैवल और स्टडी पे इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाती हूँ। तो आज के वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि आपका यूके में एक महीने का खर्चा कितना हो सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं उस खर्चे की जो सबसे बड़े अमाउंट का होने वाला है, वो है यहाँ का रेंट। तो आपके सैलरी का एक बहुत बड़ा पोर्शन जाने वाला है रेंट में। तो अगर बात करें london की, तो london तो सुपर एक्सपेंसिव है। तो london को आप इंडिया का मुंबई ही मान लो। जैसे कि मुंबई में वन बी एच के घर में रहना बहुत ज़्यादा कॉस्टली है कंपेयर टू अदर प्लेसेस। तो वैसे ही यूके में अगर london में रहने का सोच रहे हो तो फिर आपका बहुत ज़्यादा पैसा जाने वाला है। तो london ऐसे जोन में डिवाइड है, तो अगर आप सेंट्रल जोन में रहते हो तो आपका खर्चा बहुत ज़्यादा होगा और जैसे जैसे सेंट्रल जोन से आप बाहर निकलते जाओगे आपका खर्चा कम होते जाएगा। तो एक एग्जांपल देती हूँ, लाइक अगर आप सेंट्रल london में वन बी एच के में रहना चाहते हो तो आपका खर्चा हो सकता है 2000 पाउंड। तो वहाँ के एक तो फ्लैट भी बहुत टाइनी होते हैं और ऊपर से वहाँ पे कॉस्टली भी बहुत ज़्यादा होता है। तो 2000 पाउंड ये ना बहुत बेसिक अमाउंट है, इससे ज़्यादा भी आपको लग सकता है। और अगर आप आउटर london में देखो तो 1200 से लेके 1700 पाउंड तक के बीच में आपको वन बी एच के मिल जाएगा। और आपके पास थर्ड ऑप्शन होता है शेयरिंग का ऑप्शन। तो इंडिया में लाइक जैसे क्या होता है, बेड शेयर होता है, तो यहाँ पे ना बेड शेयर का कल्चर नहीं है। इंडिया में क्या होता है कि जैसे मैं इनिशियली जॉब में जब रहती थी तो हमारा टू बी एच के का अपार्टमेंट होता था और उसमें हम चार लड़की रहते थे, मतलब एक रूम में दो लोग। तो यहाँ पे बेड शेयर का ऑप्शन नहीं है। यहाँ पे जैसे टू बी एच के होता है तो एक रूम एक पर्सन का, दूसरा रूम दूसरे पर्सन का। तो london में अगर आप शेयर वाले ऑप्शन में जाओगे तो आपको 700 से भी आपको मिल सकता है अगर आप आउटर जोन में देख रहे हो तो। और अगर london की बात ना करें और दूसरी जगह की बात करें तो रेंट आपका थोड़ा कम होता है। तो दूसरी सिटीज़ में आप रहोगे तो आपका रेंट 500-600 से भी आपको शेयर मिल सकता है। बट अगर आप वन बी एच के देखोगे तो वो 900 पाउंड से स्टार्ट हो जाएगा। लाइक ऑक्सफोर्ड में मैं रहती हूँ, वहाँ पे वन बी एच के आप देखने जाओगे तो 900 या 1000 पाउंड से स्टार्ट होता है। और मैं क्या रहती हूँ, मैं शेयर शेयरिंग में रहती हूँ। तो टू बी एच के अपार्टमेंट है, एक रूम मेरा है, एक रूम किसी और का। तो मेरे केस में मैं पे करती हूँ 500 पाउंड्स पर मंथ का। नेक्स्ट है Council Tax, जो कि यहाँ के लोकल काउंसिल को देते हैं, क्योंकि वो हमें बहुत सारे सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, लाइक डस्टबिन को लेके जाना, एंड आपका जो लोकल एरिया है वहाँ की सारी साफ़ सफाई का ध्यान रखना, प्लस ये जो आप मेरे पीछे गार्डन देख रहे हो ना, तो इसको भी मेंटेन करना। तो ये जो गार्डन है ना, इसमें हर सीज़न में अलग अलग फूल लगे हुए होते हैं। तो ये Council Tax डिपेंड करता है कि आपका घर कौन से लोकेशन में है, आपका घर कितना नया या पुराना है और आपके घर का साइज़ क्या है। तो ये ना वेरी करता है। तो ये हंड्रेड पाउंड से लेके तीन सौ पाउंड के बीच में कुछ भी हो सकता है। आप ऐसा मान के चलो कि आप तो छोटे ही घर में रहोगे, तो उस केस में आपको साठ से हंड्रेड पाउंड के बीच में कुछ भी अमाउंट देना पड़ सकता है। मेरे केस में मैं देती हूँ 87 पाउंड्स। तो नेक्स्ट है Electricity and gas bill. तो ऑब्वियस सी बात है, ये डिपेंड करता है कि आप कितना Electricity या फिर कितना गैस यूज़ करते हो। अभी समर का टाइम चल रहा है, यहाँ पे अभी उतनी ज़्यादा ठंड नहीं है, तो हीटर चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अभी बिल कम आता है कंपेयर टू ठंडी का टाइम, क्योंकि ठंडी में आपको हीटर चलाना पड़ेगा। तो अभी का मेरा बिल आता है 76.76, इस महीने का बिल आया, तो ये दो लोगों में डिवाइड होता है। और विंटर के टाइम में ये बिल 120 140 पाउंड्स तक भी आया है लास्ट विंटर में। तो देखो, आपके घर में अगर Electricity से आपका हीटिंग होगा तो अलग बिल आएगा, या फिर आपके घर में अगर गैस से होगा तो अलग। मेरे घर में गैस से हीटर चलता है, तो उस केस में मेरा इतना बिल आता है। एक चीज़ और, मैं बहुत ज़्यादा Electricity यूज़ करती हूँ because मेरा वर्क फ्रॉम होम है, एक दिन बस मैं ऑफिस जाती हूँ, बाकी दिन घर से ही काम करती हूँ। तो आप इसके अकॉर्डिंग थोड़ा प्लस और माइनस आपके लिए हो सकता है। तो नेक्स्ट है Water bill. तो यहाँ पे आपको पानी के लिए भी सब्सक्रिप्शन लेना होगा। तो दो टाइप का होता है, या तो आप घर में मीटर लगा सकते हो, तो जितना यूज़ करोगे उस हिसाब से आपका बिल होगा। और सेकंड टाइप होता है कि एक फिक्स्ड होता है, आप चाहे जितना यूज़ कर रहे हो नहीं कर रहे हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो मेरे घर में है फिक्स्ड वाला सब्सक्रिप्शन है। तो पहले एक साल पहले ये बिल था 29 पाउंड पर मंथ का, बट अभी इन्फ्लेशन के कारण ये बढ़ गया। अभी मुझे देना पड़ता है 31 पाउंड पर मंथ का। तो ये टेम्स वाटर करके यहाँ पे है, पानी का बहुत अलग-अलग सब्सक्रिप्शन चलता है, तो आपको जो पसंद है उस हिसाब से आप ले सकते हो। तो मोर और लेस हर जगह का इतना ही आसपास होता है। तो एक और इंटरेस्टिंग चीज़ कि यहाँ पे जो टैप वाटर होता है वो सेफ़ होता है कंज्यूम करने के लिए, वो फिल्टर्ड होता है। तो आपको अलग से फ़िल्टर लेने की ज़रूरत नहीं है या अलग से पीने का पानी खरीद के पीने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे जब भी आप कोई भी वाटर सब्सक्रिप्शन लो, थोड़ा सा रिव्यू चेक करके ही लो, वो ज़्यादा बेटर है। तो नेक्स्ट है Broadband बिल। तो यहाँ पे जियो अभी तक आया नहीं है, इसके कारण से यहाँ पे इंटरनेट बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। तो अगर आप ये सोच रहे हो कि मोबाइल डेटा पैक से ही अपना ऑफिस करोगे, वर्क फ्रॉम होम करोगे, बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। तो सबसे पहले बात करते हैं Broadband बिल की और सेकेंड में बात करूँगी mobile bill की। तो Broadband के केस में यहाँ पे तीस पाउंड है मेरे घर का, तो जेन इंटरनेट है तो वो तीस पाउंड पर मंथ का मुझे बिल पे करना पड़ता है। वो अनलिमिटेड है, मैं जितना भी डेटा यूज़ कर सकती हूँ। बट अगर मैं ऐसा सोचूं कि मोबाइल से डेटा पैक से अगर मैं करूँ तो उसका क्या ऑप्शन है, तो यहाँ पे जैसे five pound, ten pound, fifteen pound का आपके मोबाइल का रिचार्ज का ऑप्शन आता है। तो मेरे केस में मैं टेन पाउंड का कराती हूँ, टेन और फिफ्टीन पाउंड का कराती हूँ। तो अगर मैं टेन पाउंड का रिचार्ज कराऊँ, मेरा नेटवर्क प्रोवाइडर है लेवारा, तो कुछ एक या दो जी बी ही बस मेरे को डेटा पैक मिलता है, वो तो थोड़े से टाइम में ही ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पे Broadband आपको घर पे लगाना ही पड़ेगा। तो उसका तो हो गया थर्टी पाउंड। नेक्स्ट खर्चे में मोबाइल का तो रिचार्ज तो आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट मेरे केस में टेन पाउंड्स पर मंथ होता है, क्योंकि उसमें मुझे इंटरनेशनल पैकेज भी मिलता है जिसमें मैं घर पे भी कॉल कर सकती हूँ। और फिफ्टीन ट्वेंटी ऐसे अलग-अलग अगर आप रिचार्ज करो तो अलग-अलग ऑप्शन है। वैसे जो भी आप नेटवर्क प्रोवाइडर चूज़ करोगे उनके यही टेन फिफ्टीन आपको तो एटलीस्ट इतना पे करना ही पड़ेगा। तो नेक्स्ट है ग्रॉसरी का खर्चा। तो ये तो वैसे डिपेंड करता है आपके एपेटाइट पे या फिर आपके फूड चॉइस पे। तो मैं हूँ नॉन वेजिटेरियन, तो मेरे केस में पहले मेरा लगता था, पहले मीन्स ट्वेंटी ट्वेंटी टू में मेरा लगता था तीस से पैंतीस पाउंड पर वीक। मैं डेली घर पे ही खाना बनाती हूँ, नाश्ता खाना कभी कभार बस बाहर खाती हूँ ओकेजनली। बट अभी इन्फ्लेशन के बाद से forty to forty five pounds per week का लगता है। नेक्स्ट है Travel का कॉस्ट। सो मोस्ट प्रोबेबली आपका घर आपके कंपनी से दूरी होगा और डेली आप या तो मेट्रो या तो बस से Travel करोगे। तो सबसे पहले बात करते हैं London की। तो London में बस पासेस भी होते हैं, मंथली पासेस और मेट्रो के पासेस भी होते हैं। तो मेट्रो के पासेस डिपेंड करता है आप कौन से जोन के हो और जोन के हिसाब से आपके टिकट के फेयर्स होते हैं। तो मंथली पासेस स्टार्ट होता है 150 पाउंड से लेके 350 पाउंड के बीच में। आपका जो जोन होगा उस हिसाब से आपको ये मंथली पासेस लेना पड़ेगा। अब अगर बात करें बस की तो थोड़ा सस्ते में हो जाता है, बट बहुत टाइम कंज्यूमिंग है। तो बसेस के मंथली पास आपको on an average hundred pound में भी बन सकता है। और अब बात करते हैं जो लोग London में नहीं रहते दूसरे सिटीज़ में, लाइक मेरे केस में। तो मेरे केस में मैं बस पास यूज़ करती हूँ। तो, तो 18 पाउंड का पाँच दिन का एक Travel पास होता है, तो वो 18 पाउंड में हो जाता है। तो मेरा Travel का खर्चा मंथली बस 18 पाउंड ही आता है, क्योंकि मेरा वर्क फ्रॉम होम ज़्यादा होता है। तो डिपेंड करेगा आपका अगर वर्क फ्रॉम होम है तो आपके Travel का खर्चा थोड़ा कम आएगा। लाइक मेरे केस में ओनली 18 पाउंड ही है। और अगर मुझे डेली ऑफिस जाना पड़े तो मुझे ज़्यादा पासेस लेने पड़ेंगे, उस केस में 150 टू 200 पाउंड में हो जाएगा। और अगर आप कार लेते हो उस केस में आपको कार का इंश्योरेंस लेना पड़ेगा और पेट्रोल का खर्चा। तो नेक्स्ट है बच्चों का एजुकेशन। तो यहाँ पे प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूल्स में बच्चों का एजुकेशन पब्लिक स्कूल्स में टोटली फ्री है, सारे पब्लिक स्कूल में ही जाते हैं। अगर आप वर्किंग हो और बच्चे को शाम को कहीं पे छोड़ रहे हो, क्लब्स होते हैं यहाँ पे, तो वहाँ पे आपको पैसे देने पड़ेंगे एंड वो थोड़ा सा आपको कॉस्टली जा सकता है। वो ऐसा होता है कि फाइव पाउंड से स्टार्ट होता है पर आवर का, तो वो आपका पैसा जा सकता है।
सेकेंडली यहाँ पे नर्सरी फ्री नहीं है, तो अगर आप अपने बच्चों को नर्सरी में भेज रहे हो तो वो होता है, आ, मुझे बहुत अच्छे से नहीं पता है, मैं मैरिड नहीं हूँ, सो मैंने जितना भी रिसर्च किया उस हिसाब से ये डिपेंड करता है आपके जगह के ऊपर, तो 50-60 पाउंड से स्टार्ट हो जाता है पर डे का नर्सरी के लिए। अब नेक्स्ट है Medical insurance. तो यूके में अलग से Medical insurance लेने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे ट्रीटमेंट टोटली फ्री होता है। आपका जो सैलरी है उसका कुछ पोर्शन आप एनएचएस को पे करते हो और बदले में आपका टोटली ट्रीटमेंट फ्री है। तो नेक्स्ट मिस्क सेक्शन में हंड्रेड पाउंड आप रख दो, क्योंकि ये खर्चे हो ही जाएंगे, इधर उधर एक्स्ट्रा खर्चे हो ही जाते हैं हर मंथ। आप पार्लर जा रहे हो या फिर आप रेस्टोरेंट में खाने के लिए जा रहे हो, दो बार जा रहे हो, तीन बार जा रहे हो, डिपेंड कि आप कैसा पब जा रहे हो, रेस्टोरेंट जा रहे हो, तो वहाँ पे खर्चे हो ही जाएंगे। और नेक्स्ट और कुछ खर्चे जो इस वीडियो में मैं कवर नहीं करूँगी क्योंकि वो बेसिक में आता ही नहीं है। तो अगर आप मेरे से पूछोगे कि Shopping का कितना खर्चा होता है या Travel का, तो देखो वो तो बेसिक का पार्ट नहीं है, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा सब्जेक्टिव है। लाइक मेरे केस में Shopping मैं बहुत कम करती हूँ, तो ना के बराबर मंथली ऐसे कुछ ना कुछ मुझे ख़रीदना है ऐसा कुछ नहीं है, तो वहाँ पे ना के बराबर खर्चा होता है। बट मैं बहुत ज़्यादा Travel करती हूँ तो वहाँ पे मेरे खर्चे हो जाते हैं। तो सारी चीज़ें सब्जेक्टिव है, बेसिक में तो बिल्कुल नहीं है, सो मैं उसको कवर नहीं करूँगी। तो ये जितने खर्चे थे ये एक पर्सन का खर्चा था, मेरा अकेले का। तो अगर आप पार्टनर के साथ आ रहे हो, बच्चे के साथ आ रहे हो, तो आपको एक आइडिया लग गया होगा कि आपके कितने खर्चे हो सकते हैं। तो I hope इस वीडियो से आपको हेल्प मिला हो। अगर मिला है तो प्लीज़ लाइक कर देना, और अगर कुछ भी पॉइंट्स अगर मेरे से मिस हुआ होगा तो कमेंट सेक्शन में ऐड कर सकते हो। और अगर आप ऑलरेडी uk में हो और आपके खर्चे बहुत अलग है, कम है, ज़्यादा है, वो भी मेंशन करना। तो चलो मैं वीडियो को यहीं पे क्लोज़ करती हूँ, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.